Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आज का जो टॉपिक है वो हॉट सीजन का सबसे हॉट टॉपिक है, क्योंकि मैं बात करूँगी sunscreen के बारे में। sunscreen कौन सी लेनी चाहिए, फिजिकल, केमिकल, एसपीएफ, पीए, ये सब क्या होते हैं एंड हमें हमारी स्किन के लिए कौन सी लेनी चाहिए, वो कितनी देर के लिए आपको प्रोटेक्ट करके रखती है, कौन सी ऐसी मिस्टेक्स हैं जो कि हम लोग sunscreen खरीदते वक्त कर देते हैं या लगाते वक्त करते हैं या एप्लीकेशन करते वक्त करते हैं, या फिर उसको कैसे लगाते हैं। तो इन सब क्वेश्चंस के आंसर आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। So let's get started. But उससे पहले आप मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को कर लीजिए प्रेस, क्योंकि बेल आइकन को प्रेस किए बिना आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी। एंड प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो आता है कि sunscreen कौन सी होती है, केमिकल और फिज़िकल, तो हमें कौन सी लेनी चाहिए, वो किस तरीके से काम करती हैं। तो दोनों ही केमिकल और फिज़िकल दोनों ही sunscreen अपनी अपनी जगह पर ठीक होती हैं, बट उनके काम करने का तरीका अलग होता है। जैसे कि जो फिज़िकल sunscreen होती है वो एक तरीके से शील्ड की तरह से काम करती है, वो यूवी रेज़ को आपकी स्किन तक पहुँचने नहीं देती, वो उसको पहले ही ब्लॉक कर देती है और उसको रिफ्लेक्ट कर देती है, तो वो आपकी स्किन तक यूवी रेज़ को पहुँचने नहीं देगी। एंड जो सेकंड है केमिकल होती है, वो आपकी स्किन में एक स्पॉन्ज की तरीके से काम करती है, जो कि आपकी स्किन पहले यूवी रेज़ को एब्जॉर्ब कर लेगी, जैसे स्पॉन्ज कर लेता है, उसके बाद वो स्किन आपकी यूवी रेज़ को रिलीज़ कर देगी। सेकंड, जो फिज़िकल होती हैं वो जिंक और टाइटेनियम ऑक्साइड से मिलकर बनी होती हैं, और जो केमिकल होती हैं वो ऑक्सीबेंजोन और एवोबेंजोन से मिलकर बनी होती हैं। बात आती है कि what is S P F, what is P A spectrum, ये सब कुछ क्या होता है। तो एस पी एफ का मतलब होता है सन प्रोटेक्शन फैक्टर, यानी कि तो उसका मतलब है कि जो क्रीम है वो आपकी स्किन को सन से कितनी देर के लिए प्रोटेक्ट कर रही है, यानी कि जो जितना ज़्यादा एस पी एफ होगा वो उतनी ज़्यादा देर के लिए आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करेगी। मान लीजिए कि आप 30 एस पी एफ ले लेते हैं, तो 30 एस पी एफ को आपको 10 से मल्टीप्लाई करना होगा, तो वो बन जाता है 300 मिनट्स, यानी कि फाइव आवर्स। तो वो फाइव आवर्स के लिए आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करके रखेगी एंड ये आपकी स्किन को 97% तक प्रोटेक्ट करके रखती है। सेकंड बात आती है कि एस पी एफ 50, तो जो 50 होती है वो आपकी स्किन में 8 आवर्स तक आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करके रखेगी अगर आप कॉन्टीन्यूस धूप में हैं तो, और उसके बाद वो 98% तक आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करके रखती है।
उसके बाद बात आती है हंड्रेड परसेंट। तो ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट अगर आप एस पी एफ वाली लेंगे तो वो हंड्रेड परसेंट आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करके रखेगी, क्योंकि कोई भी चीज़ आपकी स्किन को सन से या यूवी रेज से हंड्रेड परसेंट प्रोटेक्ट करके नहीं रख सकता। तो वो हंड्रेड परसेंट का मतलब है कि वो नाइन्टी नाइन पॉइंट समथिंग आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करके रखती है। तो इसका मतलब अब आपको समझ आ गया होगा कि आपको कौन सा एस पी एफ यूज़ करना है। अगर आप थोड़ी देर के लिए घर से बाहर जा रहे हैं तो आपके लिए thirty to forty S P F more than enough है। लेकिन अगर आप कॉन्टीन्यूस धूप में रहने वाले हैं काफ़ी टाइम के लिए तो आपको एस पी एफ फिफ्टी यूज़ करना चाहिए। एंड अगर आप और भी ज़्यादा देर यानी कि पूरा ही टाइम पोल्यूशन में और सन में रहने वाले हैं तो आप उससे ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादा एस पी एफ आपकी स्किन में साइड इफ़ेक्ट्स भी डालता है, तो बहुत ज़्यादा एस पी एफ वाली sunscreen ज़्यादा यूज़ नहीं करनी चाहिए। तो अगर आप यूज़ करें तो अभी फ़िलहाल में आप फिफ्टी वाली यूज़ कर सकते हो। अब बात आती है पी ए फैक्टर की। तो जो सन होता है वो दो तरह की रेज़ निकालता है, यू वी ए और यू वी बी. तो दोनों को प्रोटेक्ट करने के लिए अगर आप अपनी स्किन को दोनों से प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो आपको पी ए फैक्टर भी देखना पड़ेगा। पी ए फैक्टर अगर आप ध्यान दें तो हर क्रीम में, मतलब sunscreen में आप देखेंगे कि P A plus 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 यानी कि फोर तक, फोर टाइम प्लस तक आता है। ये मैक्सिमम रेंज है फोर, तो आप थ्री और फोर कोई भी ले सकते हो, तो ये आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करेगा। अगर आपकी sunscreen में यू वी बी और यू वी ए दोनों से बचाने की कैपेसिटी है तो आप सही sunscreen यूज़ कर रहे हो। सो गाइस, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ टेन ऐसी मिस्टेक्स जो कि बहुत लोग uh, कर देते होंगे sunscreen का यूज़ करते वक्त या फिर ख़रीदते वक्त। तो सबसे पहली जो मिस्टेक है वो है डेली बेसिस पे लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए। तो डेली बेसिस पे आपको sunscreen लगाना है क्योंकि सन डेली निकल रहा है, चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो चाहे कोई भी मौसम हो, 365 डेज़ आपको sunscreen लगाना है क्योंकि सन तो डेली आता है। बेशक से मौसम कितना भी विंटर है या फिर समर है, लेकिन उनकी जो यूवी रेज़ है वो आप तक पहुंच ही रही हैं। अगर आप गाड़ी में हैं, आप घर में बैठे हैं तो भी मिरर से या फिर बाहर से किसी भी तरीके से आपके कर्टेन से यूवी रेज़ आप तक पहुंच ही जाएंगी। तो आपको डेली बेसिस पे लगाना है और चाहे कोई भी मौसम हो। So second mistake is reapply, यानी कि आपको बार बार उसको अप्लाई करना है। अगर आप काफ़ी टाइम के लिए बाहर हैं तो आपको टू थ्री आवर्स के बाद उसको दोबारा से अप्लाई कर लेना चाहिए। क्या होता है कि थोड़ी देर के बाद वो जो क्रीम होती है वो उसको सन रेज को एब्जॉर्ब कर लेती है और वो भी आपकी स्किन में एब्जॉर्ब हो जाती है, वो इफ़ेक्ट करना बंद कर देती है। तो टू थ्री आवर्स के बाद आपको दोबारा से अप्लाई करना चाहिए। उसके लिए आपको फेस वॉश कर लेना चाहिए, उसके बाद अप्लाई करना चाहिए। बट अगर आप बाहर हैं, आप फेस वॉश नहीं कर सकते, तो आप किसी वेट वाइप से अपने फेस को वाइप कर सकते हैं, उसके बाद उसको रीअप्लाई कर सकते हैं।
थर्ड चीज़, अगर आप ये सोचें कि आपने हैट लगा लिया, ग्लव्स लगा लिए और आपने फेस को कवर कर लिया, श्रग पहन लिया तो आप लोग प्रोटेक्ट हो गए हो, तो नहीं। आपको sunscreen लगाना ज़रूरी है। आपको sunscreen अपने हैंड पे, अपने ईयर्स पे, अपने लिप्स पे, आईज़ के ऊपर, यहाँ सब जगह जो भी एक्सपोजर एरियाज़ हैं आपको उन सब पे sunscreen अप्लाई करना चाहिए। क्योंकि ये जो आ, हम श्रग पहनते हैं या फिर हम कोई भी स्कार्फ पहनते हैं, ये तो ये एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन है, एक्स्ट्रा लेयर्स हैं जिस जो कि हमें प्रोटेक्शन करेंगी, बट जो मेन प्रोटेक्शन है वो हमारी sunscreen ही करेगी सन से। फोर्थ है, highly S P F doesn't mean कि वो ज़्यादा देर तक प्रोटेक्शन करेगा, यानी कि इसका मतलब ये नहीं है कि हमने तो 75 एस पी एफ लगाया है तो हम 8 आवर्स के लिए धूप में कॉन्टीन्यूस खड़े हो सकते हैं, वो सन हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। आपको क्या करना है कि आपने sunscreen जो मर्जी लगाई हो, यानी कि आपने एस पी एफ, आपको मैंने बता दिया अभी पहले अपनी इस पहले वीडियो में कि एस पी एफ कैसे काम करता है, उसकी एफिशिएंसी के ऊपर डिपेंड है। मतलब एस पी एफ का मतलब है कि उसकी एफिशिएंसी कितनी है, वो कितने परसेंट आपको बचाएगा। उसका मतलब ये नहीं होता कि वो काफ़ी लॉन्ग टर्म के लिए आपको बचाएगा, यानी कि अगर आपने 100 एस पी एफ लगा लिया है तो आप 9-10 घंटे के लिए सन में सेफ हो। नो। नेक्स्ट चीज़ आती है कि डेली बेसिस पे आपको लगाना है, रेगुलरली लगाना है। जिस तरीके से आप नहाने के बाद मॉइस्चराइज़र अप्लाई करते हो, इसी तरीके से आपको sunscreen डेली अप्लाई करना है। नेक्स्ट, कुछ लोग सोचते हैं कि फाउंडेशन में हमारे एस पी एफ है, हमारी जो हम डेली मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रहे हैं उसमें भी एस पी एफ है, तो अगर हमारे फाउंडेशन का एस पी एफ 30 है, हमारे जो हमने बीबी क्रीम लगाई है उसका 20 है, तो 50 तो ये हो गया। उसके बाद हम जो sunscreen लगा रहे हैं, ये कोई मैथ्स का कैलकुलेशन नहीं है जो कि हम सब एस पी एफ को जोड़ दें तो वो इतना सारा एस पी एफ बन जाएगा और हमारी स्किन को प्रोटेक्ट करेगा। नहीं, जो एस पी एफ sunscreen का है वो ही आपको प्रोटेक्ट करेगा। जो भी कॉस्मेटिक्स हैं वो उतना ज़्यादा आपको सन से प्रोटेक्शन नहीं दे पाते जितना कि आपको sunscreen दे पाती है। नेक्स्ट, आपको ब्रॉड स्पेक्ट्रम अपनी स्किन sunscreen में ज़रूर इंक्लूड करना चाहिए, यानी कि आपको वही sunscreen लेनी है जिसमें कि ब्रॉड स्पेक्ट्रम हो, यानी कि P A plus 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 plus, यानी कि ट्रिपल प्लस और फोर प्लस ये हो सकते हैं। तो आप ट्रिपल प्लस वाला ले सकते हैं, फोर प्लस वाला ले सकते हैं। ये आपकी स्किन के लिए इंडियन टोन के अकॉर्डिंग ये आपके लिए सूटेबल है। नेक्स्ट, आजकल कुछ स्प्रे वाले sunscreen आ रहे हैं। आप सब बहुत लोग क्वेश्चंस करते हैं कि स्प्रे वाले sunscreen ज़्यादा बेटर हैं या ये वाले, क्योंकि कन्वीनियंट तो आपको स्प्रे वाले लगेंगे बिकॉज स्प्रे वाले को लगाना बहुत इजी होता है। आप उसको स्प्रे कीजिए और आपको लगता है कि वो लग गया, लेकिन वो उतनी अच्छी प्रोटेक्शन नहीं दे पाते, वो उतनी अच्छी लेयर आपकी स्किन पे नहीं बना पाते जितना कि आपके क्रीम बेस्ड जो sunscreen होती है वो होती है, क्योंकि उसको लगाना आपके कंट्रोल में है, आप उसकी अच्छे से लेयर अपनी स्किन पे लगा सकते हो। स्प्रे वाले जो होते हैं वो आपकी आईज़ में जा सकते हैं, आपके, आप उनको इनहेल कर सकते हो, तो वो सब आपके लिए साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। इसके लिए आपको क्रीम बेस्ड sunscreen ज़्यादा मैं आपको प्रेफर करूँगी। नेक्स्ट है कि क्या हमें नाइट में भी sunscreen लगानी चाहिए? नो, क्योंकि नाइट में जब सन नहीं है तो हमें sunscreen की ज़रूरत नहीं है। नाइट में आप अपना फेस वॉश कीजिए एंड सिंपल मॉइस्चराइज़र या फिर एलोवेरा जेल या फिर आप जो भी अपना नाइट केयर रिजीम फॉलो करते हो आप उसको फॉलो कीजिए, वो मोर देन इनफ है। रात में sunscreen की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो मैंने बोला था आपको कि मैं बताऊंगी कि how to use sunscreen, आपको कैसे sunscreen यूज़ करनी है। आप कोई भी अपनी जो भी आप sunscreen यूज़ करते हो आप उसका one by four table spoon आप अपना ले लीजिए। आप इसको इस तरीके से भी मेंशन कर सकते हैं कि आप अपने टू फिंगर्स पे इस टाइप से ले लीजिए। एंड थ्री डॉट रूल जो मैं आज आपको बताने वाली हूँ, थ्री डॉट रूल क्या है, आपको इसकी डॉट्स लेनी है। थ्री डॉट आप फोरहेड पे लगा लीजिए, थ्री डॉट आप इधर लगा लीजिए, थ्री डॉट अपने दूसरे चीक पे हो गया। अब आपको अपने हैंड्स को ऐसे रब कर लेना है और अपने एक्सपोजर एरियाज़ यानी कि अपने हैंड पे भी लगा लेना है और इसकी आपको डैब डैब करके पूरी लेयर अपने फेस पे बना लेनी है। इसको आपको बहुत ज़्यादा रब नहीं करना है, इसकी लेयर्स बनानी है। इसकी लेयर आप अपने फेस पे अच्छे से बना लीजिए। अच्छी जो sunscreen होती है उसका आपको ऐसे पता चल जाएगा कि वो आपकी स्किन में थोड़ी देर के बाद इतना अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाती है कि पता ही नहीं चलता कि आपने sunscreen लगाई है। आजकल जो sunscreen आ रही हैं वो इतनी अच्छी हैं कि वो आपके फेस पे एक बहुत ही अच्छा सा शाइन देती हैं। अभी ये वाइट वाइट आपको लगेगा कि ये वाइट हो गया है, लेकिन ये थोड़ी देर के बाद स्किन के स्किन में अब्जॉर्ब हो जाएगा और ये आ, उतना ज़्यादा वाइट नहीं लगेगा और ये हमारी स्किन को बहुत अच्छे से प्रोटेक्ट करेगा। अब आपको अपने ईयर्स पे जहाँ पे भी और नेक पे, पीछे नेक पे आपको ये इसको इस टाइप से लेयर लगा लेनी है।
अब ये थोड़ी देर बाद सेटल डाउन हो जाएगा। ये देखिए, मैं अब आपको टेन मिनट्स के बाद दिखा रही हूँ। ये स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब हो गया है, कुछ भी ऐसा नहीं लग रहा कि एक्स्ट्रा वाइट मैंने कुछ लगा लिया है। थोड़ी देर के बाद सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। तो ये था आज का मेरा कंप्लीट sunscreen के ऊपर वीडियो। प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा आज की आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको यूज़फुल लगे, आपको लगे कि ये किसी और के लिए भी हेल्पफुल हो सकती है, तो प्लीज़ इसको अपने रिलेटिव्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर कीजिएगा। Bye bye and take care.